आज की इस वीडियो का टॉपिक है Jammu and Kashmir reorganisation act दो हज़ार उन्नीस। एक पार्ट में नहीं कवर होने वाला है, बट Basics और इम्पोर्टेंट पॉइंट आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की बात करते हैं। स्टार्टिंग से इसका नाम क्या ऐसा यही था? बिल्कुल भी नहीं, स्टार्टिंग में ऐसा नहीं था। स्टार्टिंग में तो ये बिल था, जब ये पास हुआ तब जाके ये एक्ट बना। तो जम्मू कश्मीर को रीऑर्गेनाइज करा गया, पहले स्टेट थे, अब दो यूटी में बंट चुकी है। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यहाँ पर ये बनता है कि जम्मू कश्मीर को रीऑर्गेनाइज करना या किसी भी स्टेट को रीऑर्गेनाइज करने की पावर किसके पास है या अथॉरिटी किसके पास है? तो इसका आंसर है पार्लियामेंट के पास, और किसी के पास ही पूरी अथॉरिटी पार्लियामेंट के पास है। अब पार्लियामेंट में क्या क्या आता है? पार्लियामेंट में लोकसभा है, राज्यसभा है और प्रेसिडेंट हैं। तो कोई भी बिल जब वहाँ पर जाता है, कोई भी एक्ट वहाँ पर नहीं जाता, पहले वहाँ पर बिल जाता है जहाँ पर डिस्कशन वगैरह करी जाती है। अगर वो जैसे मान के चलो पहले लोकसभा में चला गया, तो लोकसभा में जाने के बाद अगर वो लोकसभा में पास होता है, फिर वो राज्यसभा में जाएगा, राज्यसभा में भी पास हो गया, फिर प्रेसिडेंट के पास पहुंचेगा, प्रेसिडेंट ने साइन कर दिया, अप्रूवल कर दिया, तो वो फिर कानून बन जाएगा, फिर वो एक्ट बन जाएगा। ऐसा ही हुआ जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन बिल के साथ में, जो बाद में एक्ट बना था। सबसे पहली बार पहला क्वेश्चन यही बनता है कि इसे कहाँ पर ले जाया गया? पार्लियामेंट में तो लेकर गए थे, लेकिन कहाँ पर लेके गए थे, राज्यसभा में, लोकसभा में? तो पार्लियामेंट में सबसे पहले राज्यसभा में लेकर गए थे पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को, और राज्यसभा में पास हो गया। जब राज्यसभा में पास हो तो किस तरह से पास हुआ? एक सौ पच्चीस ने फेवर में वोटिंग करी थी और इकसठ इसके अगेंस्ट में थे। देखो पास किससे करना था? सिंपल मेजोरिटी से पास करना था। सिंपल मेजोरिटी का मतलब क्या है? जितने भी मेंबर वहां पे प्रेजेंट होंगे उसके पचास परसेंट से ज़्यादा अगर फेवर में वोटिंग करते हैं तो पास हो जाएगा। इसीलिए पहले ही सभी को कहा गया था, जो भी रूलिंग पार्टी सबको कहा गया था कि आपने वहां पर प्रेजेंट रहना ही रहना है, बड़ा इंपॉर्टेंट डे रहने वाला है। तो जितने मेंबर थे उसमें से पचास परसेंट से ज़्यादा ने तो वोटिंग कर दी फेवर में, तो राज्यसभा में ये पास हो गया था। अब उससे पहले भी एक क्वेश्चन बनता है, ठीक है, जो रीऑर्गेनाइज करा अथॉरिटी पार्लियामेंट के पास है, पार्लियामेंट कर सकता है, लेकिन कौन सा आर्टिकल वहाँ पे यूज किया जाता है? तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट वन में जो आर्टिकल नंबर थ्री है वही बताता है कि कैसे स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज करना है या बाउंड्रीज को अल्टर करना है, तो आर्टिकल थ्री को यूज करना है। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट वन के आर्टिकल थ्री को यूज करा गया था और पार्लियामेंट की हेल्प ऑब्वियसली बात है लेनी ही है। तो राज्यसभा में पहले पास हो गया, किस तरह से पास हो? सिंपल मेजोरिटी वगैरह हर जगह फॉलो हो रहा था। एक सौ पच्चीस ने फेवर में वोटिंग करी, इकसठ अगेंस्ट में थे। और ये बिल जो है ये किसने पेश किया था, कौन लाया था सामने? Home minister. और होम मिनिस्टर उस टाइम पीरियड पे कौन थे? अमित शाह। अब राज्यसभा में जब ये पास हो गया तो नेक्स्ट डे यानी कि सिक्स्थ अगस्त को ये जाता है लोकसभा में, और लोकसभा में तो ऑब्वियसली बात है बड़ा आसान था पास करवाना। तो लोकसभा में किस तरह से पास हुआ?
तीन सौ सत्तर जो है वो फेवर में थे और सेवेंटी जो है वो अगेंस्ट में थे। बड़ा आसान आर्टिकल तीन सौ सेवेंटी से आप याद कर सकते हो कि तीन सौ सेवेंटी ने फेवर में वोटिंग करी और जो लास्ट में सेवेंटी है वो अगेंस्ट में थे। तो इस तरीके से ये राज्यसभा में भी पास हो गया, फिर ये लोकसभा में भी पास हो गया। अब जाना था प्रेसिडेंट के पास, और प्रेसिडेंट के पास कब पहुंचता है, नाइन्थ अगस्त दो हज़ार उन्नीस को। तो प्रेसिडेंट ने भी अप्रूवल कर दिया, लेकिन प्रेसिडेंट ने तो अप्रूवल कर दिया तो नौ अगस्त से ही एक्ट बन सकता था, लेकिन कहा गया कि इसे हम इफेक्ट पे कब से लाएंगे, इसे इम्प्लीमेंट कब से करेंगे। वो जो डेट थी वो इकतीस अक्टूबर सेट करी गई थी। क्यों? क्योंकि इस दिन नेशनल यूनिटी डे होता है, राष्ट्रीय एकता दिवस होता है, मतलब सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है, उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है पहले, इसीलिए स्पेशली कहा गया कि हाँ चाहे साइन नाइन्थ अगस्त को कर दिए हैं, लेकिन जो हम इम्प्लीमेंट करेंगे वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से इम्प्लीमेंट करेंगे। और इस तरह से ये Jammu and Kashmir reorganisation bill था वो यहाँ पर एक्ट बन चुका था। और जितना मैंने आपको बताया अभी यहीं से JKSSB के जो एग्जाम हुआ अब तक कई तरह के क्वेश्चंस बन चुके हैं। ऑलरेडी क्वेश्चन सीरीज में आपको कवर करवा रहे हैं। जैसे ये भी पूछा गया था कि कितने फेवर में थे, राज्यसभा का लोकसभा के दोनों तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया हुआ है। ये बिल कब पेश कर गया था, कहाँ पर पेश कर गया था, किसने किया था, होम मिनिस्टर अमित शाह ने करा था, प्रेसिडेंट ने साइन कब करे थे। और इवन ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि इनमें से कौन सा डे जो है वो जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट से जुड़ा हुआ है। एक ऑप्शन में नेशनल यूनिटी डे था, क्योंकि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को क्या होता है, नेशनल यूनिटी डे या फिर राष्ट्रीय एकता दिवस बोलो। देखो हर एक लाइन से क्वेश्चन बन रहा था। ये भी पूछा गया है कि कौन से आर्टिकल को यूज कर जाता है, आर्टिकल थ्री को यूज कर जाता है। तो हर एक लाइन से क्वेश्चन बनता है, इसीलिए टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और एक ही पार्ट में नहीं कवर करो, स्टेप बाय स्टेप लेके चलो ताकि थोड़ा पढ़ो लेकिन जो पढ़ो वो अच्छे से करो। तो ये कंसेप्ट सारा क्लियर हो गया। अब इसके बाद की कहानी जो है बड़ी इंपॉर्टेंट रहती है। जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट दो हज़ार उन्नीस की अगर हम बात करेंगे, इसमें क्या है, फोर्टीन पार्ट्स हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन बने हो, कितने पार्ट्स हैं, फोर्टीन पार्ट्स हैं, एक सौ तीन सेक्शन है, फोर्टीन पार्ट्स, एक सौ तीन सेक्शन हैं और पांच में शेड्यूल भी हैं। ठीक है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। और आज की इस वीडियो में जो फोर्टीन पार्ट्स हैं इसकी tricks हम कवर कर लेंगे, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट सेक्शन हैं जैसे क्वेश्चन बनते हैं वो भी कवर करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले पार्ट फोर्टीन हो सकता है आपको स्क्रीन में भी देखने को मिल रहे होंगे, लेकिन उससे पहले इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए आप जाइए टेलीग्राम Jk latest info के नाम से है, कमेंट सेक्शन में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिलेगा, वहां पर जाके भी ज्वाइन कर लो। वहां पे सर्च जाके करना Jammu and Kashmir reorganisation act, आपके सामने पीडीएफ आ जाएगा, वो पूरा डिटेल्ड पीडीएफ है, वहां पे जाके भी पढ़ सकते हो। अब फोर्टीन पार्ट्स की बात करें, इसमें पार्ट नंबर वन क्या आता है, प्रिलिमिनरी। प्रिलिमिनरी में क्या बताया गया कि इसका नाम क्या होगा, जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट करके इस तरह से नाम होगा, और कुछ डेफिनेशंस बताई गई। जैसे अगर आने वाले टाइम पर कहीं पर मैं हाई कोर्ट बोलेंगे इसका मतलब होगा high court of Jammu Kashmir, अगर एलजी बोलेंगे तो lieutenant governor of Jammu Kashmir. इस तरह से कुछ बेसिक डेफिनेशन, कुछ शॉर्ट फॉर्म्स यहाँ पे बताई गई हैं प्रिलिमिनरी वाले में।
फिर उसके बाद पार्ट वन के बाद पार्ट टू आपको देखने को मिल रहा है, उसमें लिखा हुआ है reorganisation of state of Jammu Kashmir, कि किस तरह से रीऑर्गेनाइज करा जाएगा, कितनी यूटी बन जाएंगी, जम्मू कश्मीर कौन से आर्टिकल के अंडर चलेगा, इस तरह से सारी बातें बताई गई है वहाँ पर। उसके बाद फिर आता है रिप्रेजेंटेशन इन the legislature, वहाँ पे बताया गया जैसे कि जम्मू, सिंपल सिंपल बता रहा हूँ क्या क्या बताया गया, बाकी क्या क्या है वो डिटेल में आगे वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे। लेजिस्लेचर वाले जैसे जम्मू कश्मीर को लोकसभा में कितनी सीट्स दी गई हैं, या लद्दाख को कितनी सीट दी गई है, जम्मू कश्मीर को राज्यसभा में कितनी सीट मिली है, जो इंडिया पार्लियामेंट उसकी लोकसभा राज्यसभा की बात करी जा रही है। Representation in the legislature, legislature में किस तरह से रिप्रेजेंटेशन मिली है वो पार्ट थ्री में बताया गया है। अभी थोड़ा सा ट्रिक भी कवर कर लेंगे, ठीक है। फिर पार्ट फोर में क्या बताया गया है, administration of U T of Ladakh, कि लद्दाख को कैसे एडमिनिस्टर करा जाएगा, कौन से आर्टिकल के अकॉर्डिंग लद्दाख में काम किया जाएगा, इस तरीके से। फिर पार्ट फाइव आपको देखने को मिल रहा होगा, वहाँ पे डिलिमिटेशन के बारे में बताया गया, सीट्स बढ़ानी है, किस तरह से बढ़ानी है, वो सारा डिलिमिटेशन में बताया गया। फिर पार्ट सिक्स में आता है एस सी एस टी के बारे में, मतलब सुप्री, सुप्रीम कोर्ट, सॉरी मैं कह रहा हूँ, शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब की बात करें, इनको लेकर प्रोविजंस वहाँ पे बताए गए हैं। सेवन में आता है मिसलेनियस वाला, मिसलेनियस में जैसे फंड्स के बारे में बताया गया है। फिर पार्ट एट आता है, पार्ट एट में बताया गया हाई कोर्ट के बारे में कि हाई कोर्ट किस तरह से काम करेगा, उसका स्ट्रक्चर वगैरह क्या रहने वाला है। फिर पार्ट नाइन में बताया गया एडवोकेट जनरल, हाई कोर्ट में एडवोकेट जनरल भी होते हैं, तो वो पार्ट नाइन में बताया गया है। फिर पार्ट टेन में दोबारा से रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बारे में बताया गया है। क्लियर हो रहा है सब कुछ, स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहा हूँ। फिर पार्ट इलेवन आपको देखने को मिल रहा है, appointment of assets and liabilities वगैरह के बारे में बताया गया है। फिर पार्ट ट्वेल्व की अगर हम बात करें, कॉर्पोरेशंस को लेकर बताया गया है। तो पार्ट थर्टीन में आपको सर्विसेज वाला सेक्शन देखने को मिल रहा है और पार्ट फोर में जो लीगल प्रोविजन है इस तरह से उनके बारे में बताया गया है। तो इस तरीके से फोर्टीन के फोर्टीन पार्ट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। आपसे एग्जाम में डायरेक्टली पूछता है कि कौन से पार्ट में ये कहा गया है, तो पार्ट्स याद करना बड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है। सेक्शन तो बाद की बात है, पहले फोर्टीन के फोर्टीन पार्ट्स सीक्वेंस में याद होने। जब सीक्वेंस कैसे देखो, आपको पहले में प्रीलिमिनरी आता है, प्रीलिम्स कोई भी एग्जाम दो पहले प्रीलिम को फिर ही मेन होगा ना, तो सबसे पहले नंबर प्रीलिम का आएगा। फिर चलो लिख के चलते हैं, सबसे पहले नंबर किसका आ गया, प्रीलिम्स का आ गया। अब प्रीलिम्स के बाद क्या आया, ये है क्या, जम्मू कश्मीर reorganisation act, यानी कि जम्मू कश्मीर को रीऑर्गेनाइज करना है। सेकंड नंबर पे रीऑर्गेनाइजेशन आ गया कि जम्मू कश्मीर स्टेट को कैसे रीऑर्गेनाइज करा जाएगा। तो बड़ा आसान है, सीक्वेंस में चलो, पहले प्रीलिम आ गया, फिर रीऑर्गेनाइज कर दिया जम्मू कश्मीर को। अब रीऑर्गेनाइज कर दिया तो कानून वगैरह कौन बनाएगा, उसके लिए लेजिस्लेचर वगैरह चाहिए। उसके बाद लेजिस्लेचर आ गया। थर्ड नंबर पे क्या आ गया, लेजिस्लेचर, जिसमें पार्लियामेंट वगैरह सब कुछ जो कानून वगैरह बनाएगा। अब हमने कानून वगैरह भी बना दिए तो लद्दाख को क्यों भूल गए हो, यहाँ पे सिर्फ जम्मू कश्मीर का नाम था तो लद्दाख को भी तो लाना पड़ेगा। फिर उसके बाद पार्ट नंबर फोर में लद्दाख की बारी आ गई।
एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ लद्दाख, लद्दाख को किस तरह से एडमिनिस्टर करा जाएगा, समझ रहे हो। ये सब कुछ भी हो गया। अब जब आपने लद्दाख को भी ऐड कर दिया तो सीट्स का बंटवारा करना पड़ेगा। तो सीट्स का बंटवारा करने के लिए पार्ट फाइव में डिलिमिटेशन आ गया। डिलिमिटेशन कमीशन आपने बड़ा नाम सुना होगा, वो हमारे सामने आ गया। फिर डिलिमिटेशन वगैरह हो गया। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। पहले हमारा प्रीलिम एग्जाम हो गया, फिर जम्मू कश्मीर को रीऑर्गेनाइज करा, फिर कानून के लिए लेजिस्लेचर की बात की, लद्दाख को बोल के थे लद्दाख को लेकर आए, अब सीट का बंटवारा करना है तो डिलिमिटेशन लेकर आ गए। अब सब कुछ हो गया। S C S T category तो हर जगह आएगी, तो उन्हें हम कैसे भूल सकते हैं। S C S T category को कर दिया। अब हमने सारे काम कर ही लिए हैं, अब हम फंड्स की बात कर लेते हैं। तो मिसलिनियस में फंड के बारे में बताया हुआ था, तो फिर हमने फंड्स की बात कर ली। अब जब फंड्स की बात है तो लगा कुछ गड़बड़ी वगैरह हो सकती है, हाई कोर्ट को इंटरफेयर करवाना पड़ेगा। तो फिर एट्थ नंबर पे हाई कोर्ट की बारी आ गई। अब जब हाई कोर्ट हो तो हाई कोर्ट में एडवोकेट जनरल तो आएंगे ही आएंगे, है ना। तो नाइन्थ नंबर पे एडवोकेट जनरल आ गए। जब एडवोकेट जनरल भी आ गए हाई कोर्ट में, तो एडवोकेट जनरल भी आ गए। अब हम बात करते हैं एक्सपेंडिचर की या फिर रेवेन्यू की, समझ गए हो। तो इस तरीके से पार्ट टेन आपने कवर कर लिया। फिर पार्ट इलेवन में क्या है, अपॉइंटमेंट आ गई, एसेट्स और लाइबिलिटीज किस तरह से बांटी जाएंगी जम्मू कश्मीर की, कैसे बंटवारा होगा उसका, आप अपॉइंटमेंट वर्ड याद रखना। फिर ट्वेल्थ नंबर पे आपको कॉर्पोरेशंस के बारे में बताएगा, इंडस्ट्रीज वगैरह के बारे में। फिर पार्ट थर्टीन की अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे आपको सर्विसेज के बारे में बताया गया है ना। फिर पार्ट फोर्टीन में लीगल प्रोविजंस के बारे में बताया गया। तो पार्ट टेन तक तो आसान था। अगर एक बार फिर से रिवाइज कराऊँ, पहले प्रीलिम एग्जाम हो, फिर जम्मू कश्मीर को रीऑर्गेनाइज करा, फिर लेजिस्लेचर की बात करेगी, उसके बाद लद्दाख को भूल गए थे, लद्दाख को लेकर आए, फिर सीट्स के लिए बंटवारे के डिलिमिटेशन आ गया, पांच पार्ट कवर हो गए थे। फिर एस सी एस टी को लेकर आए, अब सब कुछ हो गया। अब हमने इसमें फंड्स वगैरह की बात की, मिसलिनियस में जब फंड्स की बात की तो हाई कोर्ट और एडवोकेट जनरल का आना जरूरी था। अब जब उनकी एंट्री हो गई, अब हम एक्सपेंडिचर रेवेन्यू की बात कर लेते हैं। ये हो गया पार्ट टेन। उसके बाद क्या है, अपॉइंटमेंट करनी है, फिर कॉर्पोरेट सेक्टर में करनी है, और सर्विसेज जो हैं वो लीगल तरीके से देनी है। इस तरीके से फोर्टीन के फोर्टीन पार्ट्स को आप कवर कर सकते हो। अब इसमें कौन से कौन से सेक्शन है वो कैसे याद करने, वो आने वाले दिनों में आने वाले वीडियोस में कवर होंगे। फिलहाल जितना भी इंपॉर्टेंट था, Basics था, वो आज के इस वीडियो में कवर कर लिया है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आप वीडियो को शेयर भी करोगे। और J K S S B exam questions के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी है, वो प्लेलिस्ट में जाकर जितनी भी वीडियोज़ हैं वो ज़रूर देखिए। उसमें J K S S B में आए हुए क्वेश्चन और आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करवाए जा रहे हैं। Thank you, जय हिंद।